अगर आप मिस कर रहे हैं रेस्टोरेंट वाला नाश्ता तो आज आप सभी के लिए मैं लेके आई हूँ बिल्कुल crunchy munchy restaurant style crispy corn की रेसिपी। देखिए, ये बिल्कुल रेस्टोरेंट में जाते हैं ना हम, एक बार खाते हैं तो खाते ही जाते हैं। देखिए कितने क्रिस्पी, आवाज़ सुनिए इनकी, कितने करारे कॉर्न्स बने हैं। आज मैं बिल्कुल restaurant style crispy corn की रेसिपी आपको बताऊंगी। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ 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 अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए और बहुत सारे लाइक कर दीजिए, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए नए वीडियो लेकर आऊँ। आइए शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है बॉयल कॉर्न, मैदा, Cornflour, सॉल्ट, कोरिएंडर लीव्स और कश्मीरी Red Chilli Powder और लेमन। इतने कम INGREDIENTS से हमारे कॉर्न बनेंगे। दो टेबलस्पून मैंने यहाँ कॉर्न स्टार्च लिया है, ये आपको जनरल स्टोर पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। फिर इसमें एक टेबलस्पून मैदा डालेंगे, ये आप स्किप कर सकते हैं, खाली Cornflour ही डाल सकते हैं आप इसमें। इस ट्रिक से अगर आप बनाएंगे तो आपके जो crispy corn है अंदर से जूसी और ऊपर से करारे बनेंगे। तो आप एंड तक वीडियो को देखें, इसमें मैंने जो टिप्स बताए हैं उनको आप फॉलो करें तो आपकी रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी। अब ये कॉर्न, मैदा और ये सब मिला लेंगे अच्छे से। सॉल्ट मिला लिया है, ये कश्मीरी Red Chilli Powder मिलाया है, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा कॉर्न का और तीखा नहीं होता है। इनको अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ मैंने कॉर्न्स बॉईल करके लिए हैं, ये स्पेशली आपको ध्यान रखना है, बॉईल कॉर्न ही इसमें जाएंगे, नहीं तो आपके बिना बॉईल किए हुए कॉर्न ले लेंगे तो चिट्ठे हो जाएंगे। इसे आप बहुत अच्छे से मिक्स कर लें, सब पे कोटिंग हो जाना चाहिए अच्छे से Cornflour और मसालों का। अगर आपको यहाँ ज़्यादा लग रहा है, एक्सेस लग रहा है, तो थोड़ा सा एक या दो टीस्पून के लगभग इसमें पानी डलेगा, ताकि ये सारा जो हमारा सूखा पाउडर है वो और मसाले हैं कॉर्न पे अच्छे से चढ़ जाएंगे। इन्हें अच्छे से आप मिक्स कर दीजिए पूरा अच्छे से। देखिए हो गए कोट। अब इसे हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करना है। आपको जब हम ये कॉर्न्स डालेंगे तो आंच थोड़ी सी स्लो रखनी है, नहीं तो ये जो सारे कॉर्न्स हैं फूट के आपके ऊपर आएंगे। तो फिर उसके बाद में आप तेज़ कर दीजिए। एक बार जब कॉर्न हम डालते हैं तब आंच धीरे ही रखनी है हमें। ये देखिए कितने करारे कॉर्न बनके तैयार हुए हैं।
इसी तरह से हम हमारे जो बाकी कॉर्न्स बचे हुए हैं उन्हें भी ऑयल में फ्राई कर लेंगे। ये सारे कॉर्न्स हमारे तल गए हैं। हम हम इन्हें किचन टॉवल पे निकाल लेंगे ताकि जो एक्सेस ऑयल हमारा हो वो इसमें सोक हो जाए। सारे कॉर्न्स हमने निकाल लिए हैं। फिर हम इन्हें गरम गरम कॉर्न्स पे ही मसाला तैयार जो हमारा है मसाला वो सारा ऐड करेंगे। आप इसमें चाहें तो कैप्सिकम, ऑनियन ये सभी ऐड कर सकते हैं, पर यहाँ मैंने कोई भी चीज़ ऐड नहीं किया है। बहुत ही मिनिमम INGREDIENTS और बहुत कम प्रिपरेशन में आपकी रेसिपी क्विक बनकर तैयार हो जाएगी। यूजुअली सबके पास फ्रीज़र में कॉर्न तो हम रखते ही हैं, Sweet Corn, तो आप उन्हें सिर्फ पाँच मिनट बॉईल कीजिए और फिर जूसी और क्रंची स्वीट crispy corn बनाकर मिनटों में तैयार कर दीजिए और सभी को रेस्टोरेंट वाला फील घर में ही लाके दीजिए। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? अगर अच्छी लगी है तो आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर से शेयर करें। और अगर फ्रेंड्स आज आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो साइड में लगा बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ सके। तो यहाँ कॉर्न में हमने डाला है red chilli, Kashmiri red chilli powder डाला है, सॉल्ट डाला है इसमें, और ब्लैक सॉल्ट भी आप इसमें ऐड कीजिएगा, उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा Chaat Masala का फ्लेवर दे सकते हैं। और फिर लेमन स्क्विश करके फिर सर्व कीजिएगा और कोरिएंडर भी इसमें डाल दीजिएगा। बहुत ही टेस्टी आपकी डिश बनकर तैयार होगी। Crispy corn बनाना कितना आसान है, देखा ना आपने? तो जल्दी से आप बनाइए और घर में ही रेस्टोरेंट वाला लुत्फ़ उठाइए। Thank you, thank you for watching. मिलते हैं अपने नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए। टेक केयर, बाय बाय। मिलते हैं नए वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ।